सुने होंगे, लेकिन ऐसा जो मामला है कोई एक मामला नहीं है, हजारों ऐसे मामले हैं जो हुए हैं। मतलब जमीन एक ही प्लॉट है और रजिस्ट्री जो है यहाँ पर दो रजिस्ट्री है। अब आप कहेंगे ऐसा संभव है, ऐसा हो कैसे जाता है, क्या कारण है? देखें बिल्कुल ऐसा संभव है, एक जमीन का दो रजिस्ट्री क्यों नहीं हो सकता, ठीक है। लेकिन उस केस में हो सकता है कि जब मान लेते हैं कि ये जो है ये एक क्रेता पहले था, अब ये क्रेता क्या बन गया, ये क्रेता जो है विक्रेता बन अगर जाएगा। ये पहले खरीदा, इसके पास भी रजिस्ट्री है, और ये फिर दूसरे को बेच दिया, इस व्यक्ति को बेच दिया, इसके पास भी अब ये नया सेल डीड तैयार हो गया। तो ऐसा, ऐसा नहीं है कि संभव नहीं है कि एक जमीन का अगर दो रजिस्ट्री अगर हो जाए तो बिल्कुल ये कोई बड़ी बात नहीं है, इसलिए कि पहले कोई और खरीदा, बाद में कोई और खरीदा। लेकिन यहां पर जो मामला है कोई कुछ अलग मामला है। एक जमीन है और जो खरीदने वाला है वो दो अलग अलग लोग हैं और ये पूरी जमीन जो है वो बेच दिया गया है। अब देखें इसमें मामला क्या है। ये मामला ये है कि ये व्यक्ति जो है ये इसमें दो भाई के नाम से जो है ना, एक का नाम था दिनेश, है ना, दिनेश शाह, और दूसरा का नाम जो है ना वो प्रमोद शाह है। अब क्या हुआ कि दिनेश शाह जो है, दिनेश शाह के हिस्से में ऐसा जो है एक तरह से माना गया कि दिनेश शाह के हिस्से की ये जमीन है और दिनेश शाह जो है ये जमीन बेच दिए। जो भी कारण रहा होगा, परिवार में समस्या जो भी रहा होगा, दिनेश शाह के ये हिस्से की जमीन थी और दिनेश शाह ने खुद ये जमीन को पहले बेच चुके थे। लेकिन ये जमीन दिनेश शाह के दादा के नाम से जमीन दर्ज था, के दादा के नाम से जमीन दर्ज था, मतलब पैतृक संपत्ति है, खतियानी प्रॉपर्टी है, उनको दादा परदादा के नाम से जो जमीन है उस वो खतियान में दर्ज है और दिनेश शाह ने उसी खतियान के हिसाब से उत्तराधिकारी होने के नाते, बहुत लोग ऐसा बेचते हैं जमीन, उत्तराधिकारी होने के नाते और उनका जो रसीद है जमीन का है ना, वो दिनेश शाह और प्रमोद शाह दोनों के नाम से कट रहा है। तो दिनेश शाह ने क्या किया कि ठीक है दोनों भाई का नाम है, दिनेश शाह अपना ये प्लॉट जो है वो किसी एक व्यक्ति को बेच दिया। अब जो है व्यक्ति को बेच दिया तो ठीक है, जो खरीदने वाला है इस पे कब्जा भी कर लिया और इस जमीन पर जो है खेती भी कर रहा है। लेकिन कुछ समय बाद जो है प्रमोद शाह के जो बेटे हैं, है ना, प्रमोद शाह के दो बेटा था, विनोद, है ना, विनोद और राघव।
अब क्या किया यहाँ पर कि विनोद और विनोद और राघव ने मिलके क्या किया कि देखा कि अब ये प्रमोद शाह लगभग अपनी सारी संपत्ति बेच चुके थे और इस जमीन का जो खरीदार था, क्रेता था, जो खरीदने वाला था, वो क्या कराया कि जमीन का रजिस्ट्री करवा लिया, जमीन का म्यूटेशन नहीं करवाया। देखें, ये सबसे बड़ी भूल होती है, जमीन का दो बार रजिस्ट्री होने का सबसे बड़ा मुख्य कारण है, आप समझ लें ये मुख्य कारण है, है ना, कि जमीन तो बेच दिया गया, जमीन का रजिस्ट्री हो चुका है, लेकिन जमीन का म्यूटेशन जो है खरीदने वाला नहीं कराया। मतलब आज भी इस जमीन का जो एक तरह से सरकार को टैक्स जा रहा है वो दिनेश शाह और प्रमोद शाह के नाम से जा रहा। अब सवाल क्या उठता है कि ये म्यूटेशन अगर करा लेता तो क्या ऐसा रजिस्ट्री नहीं हो पाता? बिल्कुल नहीं हो पाता। ये अगर म्यूटेशन करा लेता तो जो ये रजिस्टर्ड है, जो कि जहां ये रजिस्टर्ड है, जो कि जहां पर कि दिनेश शाह और प्रमोद शाह का जमीन का इंफॉर्मेशन दर्ज है, उसमें मेंशन कर दिया जाता कि इसको अब खरीदने वाला जो है कोई और है, इसको अब जो है कोई खरीद लिया है, मतलब जो क्रेता है, खरीदने वाला है, उसका नाम दर्ज हो जाता वहां पे और क्रेता के द्वारा सरकार को टैक्स भी जाता। लेकिन क्रेता क्या किया कि उसको एक रजिस्ट्री मिल गया, जमीन कब्जे में मिल गया, उनको उसको लगा कि ठीक है मेरे नाम से हो ही गया है, कभी जो है अभी जो है अगर अपने नाम से मोटेशन करवाएंगे तो सरकार को टैक्स देना होगा, या जो भी कारण रहा होगा, उन्होंने ऐसा नहीं करवाया। या बहुत लोगों जो है एक तरह से जानकारी के अभाव में भी नहीं करवाते। तो प्रमोद शाह का बेटा जो है कुछ दिन बाद क्या किया कि जो है यहाँ पर विनोद और राघव कि ये जमीन को किसी अन्य के पास, है ना, कोई अन्य जो मान लेते हैं कोई दबंग पर व्यक्ति है, बाहुबली है, उसके पास जो है पैसे लेकर, इसलिए कि जमीन उसके कागजात में दर्ज था, उसको लगा कि ये जमीन जो है ये इसको हम बेच सकते हैं, और वो जमीन जबकि दूसरे को यहाँ पर बेचा गया था, फिर भी ये जमीन जो है बेच दिया गया। अब देखें कि अगर ऐसा जमीन बेच दिया गया है, पूरी जमीन फिर दोबारा बेच दिया गया है, प्रमोद शाह जो है उसके बेटे के द्वारा रजिस्ट्री हो गया, और जो दबंग प्रवृत्ति का व्यक्ति है वो उसका म्यूटेशन भी करवा लिया, मतलब वो दाखिल खारिज करवा लिया, दाखिल खारिज करवा लिया, और फिर से उस जमीन पर जो खरीदा, जो नया व्यक्ति खरीदा है, जो दोबारा प्रमोद शाह के जो बेटे बेचे हैं वो है ना, जो बेचे और जो खरीदा, तो ये नया रजिस्ट्री के हिसाब से दाखिल खारिज कराया, मोटेशन कराया और जमीन पर जाकर कब्जा कर लिया। अब जो पहले खरीदा है उसका क्या होगा? वो तो चुका है, किसकी गलती से? तो अपनी गलती से, आपके द्वारा ये गलती किया गया।
सबसे पहला, अब इसका बचाव क्या है? अगर मान लेते हैं ये भविष्य में ना हो किसी के साथ, आज ये मामला कोर्ट में अगर है, भविष्य में जो है मान लेते हैं आज ये एक सिविल कोर्ट जा रहे हैं, अब वहां पर क्या हुआ कैसे हुआ हम उसकी बातों को भी बताएंगे, लेकिन आज ये जो समस्या उत्पन्न हुआ इसका मुख्य कारण क्या है? मुख्य कारण यह है कि जो खरीदार है, ठीक है, जब एक तरह से खरीद रहा था तो पहला ये जमीन को जब यहां पर देखा कि इस जमीन में जो है दिनेश और शाह है, है ना, और इस पे जो नाम दर्ज है वो है प्रमोद शाह का, प्रमोद शाह का। तो दिनेश शाह अगर बेच रहा था तो प्रमोद शाह से सपोर्ट करवा लेना चाहिए, प्रमोद शाह को गवाह बनवा लेना चाहिए। हो सकता है कि कुछ पैसे जो है कि कुछ पैसे जो है प्रमोद शाह को भी देने पड़े, कुछ ऐसे रकम जो है कम अमाउंट में, इसलिए कि ये शेयर तो दिनेश शाह का था, ताकि पर ये जो है भविष्य में प्रमोद शाह के बच्चे के द्वारा जो ऐसा कदम उठाया गया ये नहीं उठता, अगर ऐसा हो जाता तो। उसके साथ साथ ये खरीदने के बाद जो है ना, इसका जो एक तरह से यहाँ पर तो ठीक है दिनेश शाह के द्वारा तो बेच दिया गया, लेकिन जो खरीदार है, है ना, खरीदार को क्या करना था, खरीदार को क्या करना था कि इसका जो है दाखिल खारिज करा लेना था। दाखिल खारिज अगर ये करा लेता तो फिर ये नौबत नहीं आता। अगर खरीदार के नाम से दाखिल खारिज होता तो फिर ऐसा नौबत जो है वो दोबारा नहीं आता। तो ये समझने की जरूरत है। लेकिन सवाल ये उठता है यहां पर कि जो अब ये विकल्प क्या है और इस जमीन का असली मालिक होगा कौन? आखिर अगर मामला कोर्ट में जाता है तो क्या होगा? क्या रजिस्ट्री कैंसिल हो जाएगा? क्या दाखिल खारिज रद्द हो जाएगा? तो देखें, अभी हम ये जो फैसला है वो तो फैसला आने के बाद कुछ भी तय होता है कि क्या होना है नहीं होना है। अभी तो मामला मान लेते हैं सिविल कोर्ट में लंबित है, लेकिन अगर बात करें संभावना की तो इसमें से जो एक बार जमीन जो विक्रेता, ठीक है, विक्रेता के द्वारा अगर एक बार जमीन बेच दिया गया है तो उसके उत्तराधिकारी को दोबारा बेचने का अधिकार नहीं है। ये देखें यहां पर जो एक विक्रेता है, विक्रेता दिनेश शाह है, तो दिनेश शाह का जो उत्तराधिकारी है या दिनेश शाह के द्वारा उसी जमीन को अगर दोबारा बेचेगा भी किसी को तो वो उसी दिन से जो है वो रजिस्ट्री वॉइड हो जाता है, मान्य नहीं होता। लेकिन यहां पर तो दिनेश शाह का उत्तराधिकारी नहीं बेचा, या तो प्रमोद शाह का। अब वो कहेगा इसमें मेरा भी हक है, और सही बात है। इस ये जमीन का जो, जो जमीन का कागजात है इसमें दोनों भाई का नाम दर्ज, नाम दर्ज है। आपने पहले ना तो उसको अलग अलग किया, दोनों का नाम दर्ज है। अब तो ये पूरा देखना पड़ेगा कि किसको कौन हिस्सा पड़ा है। हो सकते हैं और जमीन हो, सभी का मिलान करना होगा कि किसके हिस्से में कौन सी जमीन है, किसको जो है कितना पड़ा है, और सारे तथ्यों को देखने के बाद किसी प्रकार का कोई विकल्प निकल के आएगा। इसलिए कि अब ये मामला तो थोड़ा लंबा हो सकता है कि जितने सारे जमीन है, मतलब दिनेश शाह के सभी हिस्से को, कि दिनेश शाह के पास कितना वर्तमान में हिस्सा है और प्रमोद शाह का कितना हिस्सा है, अब तो बेच दिया है प्रमोद शाह के द्वारा, लेकिन बाद में मान लेते हैं ये कहे कि नहीं इस जमीन में हम दोनों लेंगे और बाकी शेष जो है जमीन उससे बराबर करेंगे, तो इसमें ये आधा दिनेश शाह का भी होगा और आधा प्रमोद शाह का भी होगा, ऐसा भी हो सकता है। देखें ये फैसले के ऊपर हो सकता है कि हो सकता है कि आधा रजिस्ट्री जो है यानी दोनों पर मान्य कर दिया जाए, दोनों पर मान्य कर दिया जाए और दोनों का जो रजिस्ट्री है उसमें फिफ्टी परसेंट जो है इसको मिल जाए और फिफ्टी परसेंट इसको मिल जाए, या हो सकता है कि इस डीड को जो है ना कैंसिल कर दिया जाए जो बाद में हुआ है, पहले जो हुआ है उसको नहीं, ठीक है। तो ये जो है जो भी है, हाँ, लेकिन ये पहले वाला जो रजिस्ट्री है ऐसा नहीं कि पहला वाला, ऐसा संभावना नहीं है कि पहला वाला रजिस्ट्री कैंसिल हो सकता है, कि पहले अगर उसको बेचा गया तो उसको इसलिए कि उसका वो अधिकार था तो वो भी बेच सकता है। हाँ, उसी कंडीशन में बेच सकता है जब भी ये अब जो है दावा करना होगा कि परिवार में बंटवारा नहीं हुआ, बिना बंटवारा के आप जमीन कैसे बेच सकते हैं, तो इस तरह का अगर मान लेते हैं गलत तरीके से डीड तैयार किया गया है तो दोनों को कैंसिल किया जा सकता है। तो ये देखें डिपेंड करता है कि सिचुएशन के आधार पे किसके पास कैसा कैसा ठोस सबूत है और किसका शेयर जो है किस प्रकार प्राप्त हुआ है, आपके पक्ष में जो गवाह लोग दे रहे हैं आपके आसपास के लोग वो किस प्रकार से दे रहे हैं, तो वो सारा जो जो एक तरह से डिपेंड करता है उसी के ऊपर डिपेंड करता है। आशा करते हैं वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो से वीडियो को लाइक जरूर कर दें, चैनल को पहली बार देख रहे हैं सब्सक्राइब करके जो बेल आइकन है।